नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में मानसून के सत्र में जो है वो काफ़ी जो है तबाही जो है मच रही है। देख सकते हैं मानसून जो है हिमाचल में चला हुआ है और बारिश से जो है जगह जगह पे जो है तबाही हो रही है। कहीं पे बादल फट रहा है, कहीं बाढ़ आ रही है और कहीं जो है वो सड़कें जो है वो भूस्खलन की चपेट में जो है वो जा रही हैं। तो कहाँ की ये न्यूज़ है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि फ्लैश फ्लड हिमाचल, हिमाचल में बारिश का कहर, घरों में घुसा मलबा, पानी, मकान गिरे, निगुलसरी में फिर मंडराया भूस्खलन का जो है खतरा। तस्वीरें आप देख सकते हैं किन्नौर जिले के निगुलसरी भूस्खलन पॉइंट के पास भूस्खलन निगरानी प्रणाली द्वारा भूस्खलन होने के संकेत मिलने पर जिला प्रशासन जो है अलर्ट हो गया। तस्वीरें आप देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में शनिवार रात से बारिश का दौर जारी है। बिलासपुर जिले में जो है लगातार भारी बारिश जो है हो रही है, इससे जगह जगह नुकसान की सूचनाएं हैं। नौनी गांव में भारी नुकसान हुआ है। चंडीगढ़ मनाली राष्ट्रीय राजमार्ग के साथ लगते प्रेमलाल के कच्चे मकान की दीवारें गिर गई हैं। साथ ही राजमार्ग के किनारे लगा डंगा उनके पक्के मकान पर गिर गया। इसके अलावा राजेश कुमार के मकान में नाले का पानी मलबे सहित घुस गया। गनीमत रही कि आपदा में कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ है। हालांकि पीड़ित परिवारों को लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। वहीं राजमार्ग का जो है पर मलबा आने से यातायात भी बाधित हो गया है, लेकिन थोड़ी देर में ही जेसीबी के माध्यम से मलबे को हटाकर यातायात को बहाल कर दिया है। मंडी जिले के गोहर उपमंडल में स्याज बाजार में जो है भारी बारिश से पेड़ उखड़कर पुल पर गिर गए, बिजली की तारें टूट गई हैं, क्षेत्र में अंधेरा जो है पसर गया है। मक्की की खड़ी फसल भी खेतों में धाराशायी हो गई है। किन्नौर जिले के निगुलसरी भूस्खलन पॉइंट के पास जो है भूस्खलन निगरानी प्रणाली द्वारा भूस्खलन होने के संकेत मिलने पर जिला प्रशासन अलर्ट हो गया है। तो दोस्तों ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।